Hey guys welcome once again to my channel जिसका नाम है Moazum Health and Fitness Education आज इस वीडियो में actually we are going to get a knowledge about have you heard about the term testosterone? right so आज हम testosterone के बारे में बात करेंगे तो आसा डीटेल में actually testosterone chemical substance है जो हमारी बोलगी produce करती है और इसको hormones बोलते है ये hormones मेल में भी पाये जाता है और female में भी पाये जाता है female में ये smaller amount में produce होता है लेकिन produce करता है male का ये number one hormones है इसलिए इसको male hormones बोलते है क्योंकि जितने भी adult वाले गुन है मर्दानगी वाले गुन जब आने लगते है due to this hormones मर्दानगी वाले गुन से कहने का मतलब है हमारे जब डारी आने लगे हमारे बॉडी में hair growth होने लगे अंडराम में hair आने लगे private part में आने लगे हमारे chest में hair growth होने लगे due to ये hormones के उज़े से ये होता है अगर आप बात करें कि ये बॉडी में कहां produce होता है तो mainly दो जगा है primary source है इसका हमारे private parts जो male के होते है वो testis होते है वहाँ पी produce होता है और female में ovaries में होता है दूसरा पार्ट ये है दूसरा जगा ये है कि top of the kidneys वहाँ पे organs होते है adrenal gland नाम करके वहाँ पे भी testosterone मिलता है लेकिन smaller amount में मिलता है primary जगा इसका हमारे private parts है testis के male में और ovaries female में वहाँ पे sales होता है lead dying sales नाम करके वो produce करता है हमारे body में जो ये homos release होता है इसको control करता है पुछ group of structure और उस structure का नाम है hypothalamic patrony adrenal axis actually मैं कुछ दिन से इस topic को पर रहा हूँ तो मुझे अच्छे खासे word याद हो गए है by the way जो base of the brain होता है वहाँ पे पेट्रिट्री ग्रेंड और गेंज होता है वो inform करता है testis को और ovaries को कि body को hormones की ये hormones की ज़रोत है तो ये testis और ovaries ये hormones को produce करने लग जाता है ये testosterone जो है हमारे body में बारे साल के बाद ये तक उसके बाद ये gradually decrease होता है ये नेचरल प्रोसेस है प्रोडूइस होने का testis टेस्ट्रोड testis टेस्ट्रोड अगर हम इसको sex hormones भी बोलते हैं क्योंकि mostly associated with sex drive जितने भी हमारे sex drive sex desire होते है वो due to this hormones हमारे जो sperm production काउंट होता है उसको बढ़ाता है हमारे rate bullet cells को produce करने में भी help करता है हमारे body में appropriate amount में testis tone level होना बहुत ज़रूरी है अगर इसकी deficiency होगी अगर इसकी कमी होगी तो we will face a lot of problems जैसे कि अगर हम बात करें कि आपका एक एज होने के बाद 17, 18, 21, 22 साल के एज के बाद भी अगर आपका दारी नहीं आता है मुझ नहीं आती है आपके body में जहां पे बाल होना चाहिए वहां पे hair growth नहीं हो रहा है तो आप समझाओ कि आपके body में testis tone level की deficiency है या testis tone level आपका कम है यही कारण है कि बहुत सारे female में भी आप देखते होंगे वैसे तो उनका यह testis tone level बहुत कम रहता है लेकिन किसी-किसी female में धारी मुझ आने लग जाते है क्योंकि यह जो male hormones है उनके body में ज़्यादा produce होने लगता है इसलिए वो male वाले गुन में आने लग जाता है सो testis tone की बात मैं इसलिए deeply कर रहा हूं कि कि यह बहुत जादा deeply connect है fitness industry से यह कमी होने से हम लोग बहुत सारे problem में घिर जाएंगे testis tone responsible है muscle growth करने के लिए testis tone responsible है hair growth करने के लिए testis tone responsible है हमारे mood का swing करने से testis tone responsible है कि आपकी bond में कितना density है कितना strength है आपके body में कितना energy है वो responsible है testis tone responsible है कि आपका muscle growth कितना जल्दी होगा यह depend करता है testis tone पे इसलिए हमारे body में testis tone level होना एक सही amount में बहुत जरूरी है अगर आप बहुत दिन से exercise कर रहे हैं बहुत सालों से exercise कर रहे हैं और आपका वो volume आपका mass नहीं built हुआ है तो इसका मतलब है कि आपके testis tone level आपके body में कमी है आप अगर बहुत ठके ठके महसूस करते हैं आपके अंदर अगर energy less energy फिल करते हैं तो आप समझ सकते हो कि आपका एक reason हो सकता है कि आपके body में testis tone की deficiency है और कमी है depression के भी सिकार हो सकते हैं अगर testis tone level कम है तो हमारे body जो body का density है वो बढ़ाता है यही कारण है कि female का weight है वो कम होता है क्योंकि उनके body में वो density नहीं होता है क्योंकि उनके में वो hormones ही नहीं होता है इसलिए उनके body का weight कम होता है as compared to male body अगर हमारा टेस्टेस्ट्रोन यह सारे symptoms हमारे बॉडी में नजर आता है कि हमें less energy फिल कर रहे हमारे बॉडी में बहुत time से muscle growth नहीं हो रहा है, हमारे body में hair growth नहीं हो रहा है, हमारे sex drive, sex जो desire होते हैं वो उनका one नहीं होता है, यह सारे symptoms है जो जिससे आप पता कर सकते हैं आपके बॉडी में ये टेस्टेस्ट्रोन लेवल की कम है अगर इन सारे सिंटम्स और हाँ एजिंग का भी प्रोब्लम होता है इंसोम्निया का प्रोब्लम होता है कि आप में सोते हैं बहुत लेड से सोते हैं आपको नीद नहीं आती है और वक्से पहले आप मेचुरिटी मेंचुरिटी नहीं वह तो अच्छी बात है अगर आप एजिंग का प्रोब्लम में वक्से पहले आप बुरी लग जाते हो अपने उमर से जादा एज दिखने लगता है तो आप ये भी हो सकता है कि आपके बॉडी में टेस्टेस्ट्रोन लेवल कम है अगर ये सारे सिंटम अपको अपने बॉडी में नजर आता है तो आप किसी लैब में जाके ब्लाड टेस्ट करवा सकते हैं उसके थ्वूआ जान सकते हो की आपका टेस्टर्स्ट्र TV लेवल ठीक है या नहीं है लेकिन लैब के जो टेस्ट होते हैं उसका रेंज बहुत बहुत करता है तो उसस इसके बारे में बात नहीं करूंगा कि वह लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए वह एक अधर टॉपिक है लेकिन नेचरली भी आप बहुत अपना टेस्टेस्ट्रोन लेवल है वह इंक्रीज कर सकते हो आप एक्सराइज करके आप अच्छा खाना पीना करके आप एक शेडि झाल कर आप एक तहीं नहीं नहीं UP करेंच कर एक मेंल कर दोज के आप गाहिए